स्वागत करते हैं आज हम एनालीसिस करेंगे हमारा SDFC का परफॉरमस हमें रिक्वेस्ट मिली थी बहुत सारे कस्टमर क्या कि एक महीने का 20 दिन सा कम से कम SDFC का परफॉरमस अपलोड करें आए देखते हैं SDFC के अंदर केसा परफॉरमस रहा अगर आप तो सेर मार्केट में प्रॉफिट नहीं कर पार रहा है लोज से परेशान है तो पांच मिट का ये वीडियो निकल कर आप जरूर देखें क्योंकि आपको प्रॉफिट करने में सहाईता मिले यहां पर सौफ्ट्वेर ने बाई सिगनल दिया था बाई देने से पहले हम वेरिफेकेशन करते हैं क्योंकि बहुत सारे सौफ्ट्वेर के अंदर इंडिकेटर के अंदर आप फ़स जाते हैं जब साइडवे सिगनल होता है तब साइडवे मार्केट होता है तब बाई सेल buy sell बना कर आपको confuse कर देता है पर यहां software आपको सही trade मिलता है तो ही हम trade करने वाले हैं अगर trade नहीं मिलता है तो हम trade नहीं करेगे SDFC के अंदर आठ तरिक को buy signal दिया था buy signal confirm था उसका reason यह था कि buy के पहले यह कूपर की side का arrow बनता है तो ही हम buy के अंदर काम करेगा अगर यहसा arrow नहीं मिलेगा तो हम trade नहीं करेगे आगे जाकर software आपको help भी करेगा कि आपको hold करना है और उपर जाएगा जैसे ही software को लगा कि exit होने का time आगिया है तो आपको exit करवा दिया आगे चलते है sell signal जंटेट हुआ था sell के पहले देखिए तो एक downside arrow बनेगा तो ही हम sell के अंदर काम करेगे software की condition है अगर यहसा arrow नहीं बनता है sell के पहले तो हम sell में काम नहीं करेगे तो यह software की रही condition आगे जाकर software आपको full support करेगा कि कहां तक hold करना है यह main बात है क्योंकि यह जो rally निकलती है वो rally का benefit हमें profit के अंदर convert करना है तो आगे जाकर software ने यहां बोला था hold रखिएगा market नीचे गिरेगा यहां भी बोला था hold रखिएगा market नीचे गिरेगा यहां भी बोला था hold रखिएगा market नीचे गिरेगा और software ने यहां से बोल दिया कि आप exit हो जाए तो पूरा लंबा rally निकल कर आपको exit करवाया बाद में जब हम नया signal generate होगा तो हम position लेगे आगे जाकर software ने यहां एक buy signal generate किया पहले तो हम confirmation check करेगे कि भई सही है या फिर गला दे तो यहां आपको बोला गया था उपर की side का arrow डाल करकि यह signal है वो confirm है आप इसमें trade कर सकते तो यहां से हमने entry ली अब आगे जाकर software आपको बोलेगा कि कहां तक hold करना है यहां पर आपको बोला गया कि यह और उपर जाने वाला है hold किये यहां भी आपको बोला गया और उपर जा करना है तो exit करवा दिया जैसे ही उसने exit करवा या देखिए पूरा लंबा rally निकालकर आपको exit करवा या वह main बात है यह पूरा hold करवाने के बाद आपको पूरा rally का benefit देना बहुत जबरदस्ट बात है तो एसी तरह software आपको hold करवाएगा हमारा seat number two का भी verification रेता है वो लाइन गुजर रही है उन से market उपर होना चाहिए मतलब कि यह double verify है दूसरा condition हम यह भी check करते है कि यहाँ पर जब बाई signal मिले तब नीचे की दोनों ribbon क्या होनी चाहिए green में होनी चाहिए साथ में यह भी check करते हैं कि यहाँ पर देखिए सभी के सभी राउंड उसका इंडिकेट वो कर रहा है कि green में है फूल अप्ट्रेंड में है आप इसमें ट्रेड करिए तो ऐसे signal लेने में बहुत जबरदस्त benefit होगा उसकी accuracy level high हो जाती है जब डबल डबल सीट से verify होता है आगे जलते हैं software के अंदर कि कौन से डेट में कौन सा ट्रेड दिया है देखिए यहाँ पर एक sales signal जन्रेट हुआ है उसके बाद software ने यहाँ पर बोला गया था कि एक confirm है तो हमने यहाँ पर trade किया पर sideway market के हिसाब से software ने यहां बोला था buy signal तो generate किया पर आपको बोला नहीं इसके अंदर trade करने के लिए क्यों क्योंकि software के पहले उपर की side का arrow तो होना जाए ना वो नहीं है तो हम इसमें trade नहीं करेगे जैसे कि यहाँ पर buy दिया था buy के पहले दिखिए उपर की side का confirmation arrow था तो हमने यहाँ पर trade किया था पर यहाँ पर एसा हमें कोई arrow नहीं दिख रहा है तो हम क्या करेगे यह से pack signal से बचे मेंडली बात यह है कि यह से गलत signal को software बोल देगा कि बेगलत है अब आप चाहे तो continue कर सकते position को यह जो sale है उसको carry forward कर सकते यहाँ पर उसने downside arrow डाल दिया अगर आपने यहाँ पर exit कर दिया है तो आपको फिर से यहाँ पर बोला कि sale कर यह और sale के पहले confirmation arrow बेदे दिया तो यहाँ नया position आप बना सकते अब आगे जाकर software ने निशले लेवल से software ने बोला कि आप यहाँ से exit कर लिए अब आगे जाते है buy signal दिया था buy के पहले देखिए उपर की side का हमें confirmation मिल गया मतलब कि यह confirm trade है अब आगे जाकर आपको यहाँ पर बोला किया कि यह और उपर जाने वाला है hold किये यहाँ भी आपको बोला किया कि यह और उपर जाने वाला है hold किये और आज 28 तारीक है और software ने again आपको बोला है कि hold किये market तो अभी भी उपर की तरफ है अगर आपने position Friday को काट दी है तो यहाँ नया position बना सकते है जब उसने बोला कि hold किये और उपर जाएगा तब आप नया position बना सकते है उसमें कोई दिक्कत नहीं है आप position ले सकते तो इससे software आपको mainly जो rally का benefit देता है pay confirmation देता है exit करव आता है वो सभी share market के अंदर trading करने में बहुत आपको सहाइता करेगी अगर आप लोच से परेशान है तो आप हमें contact करें मैं इस software का डेमो आपको free में दिखा दूगा और पूरी सहाइता करोगा और हमारी channel पर हम free में buy and sell signal जनरेट करके आपको देते हैं जब हम live होते है तो channel को subscribe करना मत बुलिएगा तब तक बने रहे हमारी इस youtube channel के साथ धन्यवाद दस्तों चाहिए